ये देखिए बच्चों ने क्या लिख दिया है। ये बच्चे आज कुछ नया ही कारनामा करने वाले हैं और ये बच्चे आपको कंटेमिनेशन OCD से मुक्ति दिलाने की टेक्निक भी सिखाने वाले हैं। अगर आप एक हफ्ते तक इस एक्टिविटी का अभ्यास करें, दिन में दो या तीन दफ़ा, तो कंटेमिनेशन OCD की छुट्टी पक्की, ये जोधपुरिया का वादा है। ये देखिए बच्चों ने कितनी अद्भुत क्रिएटिविटी कर दी है। ये क्रिएटिविटी कैसी लगी इसके बारे में भी आप कमेंट में बताएंगे। हेलो नमस्कार, मैं Rajender Jodhpuria आज की इस अद्भुत वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। ये वीडियो है OCD से रिलेटेड। OCD में मिट्टी से भय लगता है। अगर मिट्टी चमड़ी पर लग जाए तो लगता है कि हाथ गंदे हो गए हैं, अगर किसी सामान को छुएंगे तो सामान गंदा हो जाएगा, घर गंदा हो जाएगा। तो एक कंपल्सन किया जाता है, वो है हाथ धोने का, नहाने का, साफ सफाई का। अब आज की इस वीडियो में देखिए कि ये बच्चे हैं, ये मिट्टी में खेल रहे हैं। आप भी अपने बचपन को याद करें जब आप मिट्टी में खेलते थे, इस तरह के छोटे-छोटे घर बनाते थे और खूब इंजॉय करते थे। तब मिट्टी हाथों पर भी लगी रहती थी, कपड़ों पर भी लग जाती थी। और जैसे कई बार जुकाम हुआ होता था तो जो सींड है वो आता था तो ऐसे पोंछ लेते थे। तब नाक पर भी लग गई, होठों पर भी लग गई, कुछ नहीं हुआ करता था। लेकिन अब ऐसा क्या हो गया कि सिर्फ मिट्टी का विचार आने से या गंदगी का विचार आने से ही नहाना धोना स्टार्ट कर देते हैं। तो अगर ठीक होना चाहते हैं OCD वाले, जिनको कंटेमिनेशन या साफ सफाई वाली OCD है, तो बचपन के दिन फिर से याद करने होंगे, बचपन में फिर से लौटना होगा। देखिए ये अगर आपने एक्टिविटी कर ली तो कंटेमिनेशन OCD की छुट्टी पक्की है। अब देखिए बच्चों के साथ मैं भी खेल रहा हूँ। ये मिट्टी के छोटे-छोटे घर बना रहे हैं बच्चे। तो ये देखिए ये बच्चे घर बना रहे हैं, ये मिट्टी के इन्होंने घर बना दिए, ये ईंटें भी बना दी हैं। ये इन, ये देखिए इनके हाथ अट ले, ये देखिए बच्चों के हाथ कितने गंदे हैं। ये देखिए ये मुंह के ऊपर और होठों के ऊपर और ये इन्होंने लपेट रखा है। ये बच्चा भी देखिए, ये मनीष जोधपुरिया है, ये देखिए मिट्टी के अंदर पूरा सना हुआ है। ये देखिए बर्तनों मिट्टी से बर्तनों का क्या हाल इन्होंने कर दिया है। ये हाथ देखिए, ये देखिए, और ये छोटी सी बच्ची है, अभी इसने बनाना ही स्टार्ट किया है। ये देखिए, पता नहीं क्या क्या ये कुछ बनाने वाले हैं। ये बच्चों की क्रिएटिविटी है, इनको कुछ नहीं हो रहा। ये देखिए, मैंने भी मिट्टी में हाथ पूरे कर लिए हैं। अब देखिए, अब ये बच्चे बताएंगे भी कि जब इनके मुंह के ऊपर खारिश आती है तो ये कैसे साफ करते हैं। ये देखिए, खारिश जब आती है तो बच्चे इस तरह से साफ करते हैं। क्या बात है। ये भी बच्चा करके दिखाएगा। जब आपको खारिश आती है तो कैसे खारिश करते हो? ऐसे। क्या बात है। ये देखिए, इन बच्चों को कुछ नहीं हो रहा। अगर इन बच अगर मिट्टी से बच्चों को कुछ नहीं हो रहा तो बड़ों को क्या हो जाएगा। बचपन में हम मिट्टी से ही तो खेलते थे, मिट्टी से ही तो प्रेम करते थे। और जो हमारे फौजी भाई हैं वो तो देश की मिट्टी को सलाम करते हैं, और जब भी वो वो मैदान जंग में जाते हैं तो मिट्टी को अपने माथे पर लगाते हैं और कहते हैं कि इस देश की मिट्टी के लिए हम वतन पर प्राण भी निछावर कर देंगे। वो जज्बा चाहिए। एक तरफ OCD वाले हैं जो मिट्टी से, देश की मिट्टी से घबराते हैं, छू जाए तब उनको विचार आने लग जाते हैं और नहाने धोने में लग जाते हैं। अब देखिए, ये बच्चे ये मिट्टी, गिल्ली मिट्टी उठाकर कहाँ से लाए हैं। ये देखिए, ये देखिए बच्चे मिट्टी का पूरा भर रहे हैं, इसके अंदर मिट्टी पूरी भर ली है। ये देखिए, ये देखिए मेरे मिट्टी से सने हुए हाथ हैं और मैं अब साफ करूंगा बिना साबुन के पानी से। ये देखिए मेरे हाथ साफ हो गए, साफ हो गए, कहीं कोई गंदगी नहीं, बस गंदगी छू मंतर। अगर OCD वाले ये एक्टिविटी हफ्ते में दो बार करें, एक हफ्ते तक लगातार, तो कंटेमिनेशन OCD की छुट्टी हो जाएगी। और जैसे ही ये एक्टिविटी करें बच्चों के साथ तो उसके बाद हाथ सिंपल पानी से धोने हैं, जैसे मैंने धोए हैं। मैं इन्हीं हाथों से अब खाना खाने जा रहा हूँ। तो ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएंगे। अगर अगर ये मिट्टी वाली बात आपके खाने में बैठ गई तो बल्ले बल्ले, नहीं बैठी तो थल्ले थल्ले, फिर भी फिर भी थल्ले थल्ले को बल्ले बल्ले में बदलने के लिए आप online offline psycho Guru team से बात कर सकते हैं। अगर आप online offline psycho Guru team से बात करते हैं तो थल्ले थल्ले को बल्ले बल्ले में बदलना हमारी जिम्मेवारी है। आपकी कंटेमिनेशन OCD, आपकी कंटेमिनेशन OCD से मुक्ति दिलाना हमारी जिम्मेवारी है। आप Rajender Jodhpuria website पर रिटर्न में टिप्स पढ़ते हैं और फेसबुक पेज Rajender Jodhpuria को लाइक भी करते हैं। इसके लिए मैं आपका आभारी हूं।